लोकसभा चुनाव में बीजेपी राजस्थान की अगर 25 की 25 सीटें जीतती है तो वह तीसरी बार क्लीन स्वीप करेगी। कांग्रेस को इस बात का डर जोरों से सता रहा है। बीजेपी के तमाम सियासी पैंतरे भी कांग्रेस पर भारी पड़ रहे हैं। लेकिन राजस्थान में इन चुनावों से पहले जाट वर्सेज राजपूत की राजनीति शुरू हो चुकी है। जाटों में कई मुद्दों को लेकर बीजेपी से खासी नाराजगी है और इसी का फायदा कांग्रेस इन चुनावों में उठाना चाहती है। किसानों के मुद्दे पर, जाट वोट बैंक पर राजस्थान में जाट वर्सेस राजपूत की राजनीति शुरू हो चुकी है और इसे लेकर बीजेपी असहज महसूस कर रही है। जाटों की इस नाराजगी का एक नया फैक्टर राहुल कस्वां बने हैं, जिन्होंने टिकट काटे जाने पर बीजेपी को बाय बाय बोल दिया है। तो बिना देरी करे कांग्रेस ने उन्हें चूरू से अपना उम्मीदवार भी चुन लिया है। हालांकि कस्वां का टिकट काटे जाने की एक वजह उनकी राजेंद्र राठौड़ से अदावत को माना जा रहा है, लेकिन राठौड़ ने ऐसा किया है तो वे अब जाट बनाम राजपूत की लड़ाई में कमजोर पड़ते नजर आ रहे हैं। हालांकि इस पूरे खेल के पीछे एक पुरानी अदावत और जुड़ी है। बीजेपी के एक ऐसी कद्दावर नेता से भी राजेंद्र राठौड़ की पुरानी अदावत है, जिनका राजेंद्र राठौड़ को कभी राइट हैंड माना जाता था। जी हां, पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की बात कर रहे हैं हम, जो इस बार सीएम की अपनी दावेदारी को नहीं बचा पाई। चर्चा है कि राहुल कस्वां को वसुंधरा राजे का साइलेंट सपोर्ट भी है। सबसे पहले हम बात करेंगे राठौड़ और कस्वां की लड़ाई के बारे में। तो मामला 2023 के विधानसभा चुनाव का है, जब बीजेपी के कद्दावर नेता राजेंद्र राठौड़ को हार का सामना करना पड़ा। राठौड़ के समर्थकों ने इस बार खुल्लम खुल्ला अपनी ही पार्टी के सांसद राहुल कस्वां को हार का जिम्मेदार ठहराया। खुद राठौड़ ने भी यह कहा था कि कुछ जयचंद जिनके भितरघात के कारण वे चुनाव हार गए। अब चर्चाएं यह है कि इसी वजह से राठौड़ ने कस्वां का टिकट कटवा दिया। बात करते हैं राजे और राठौड़ की अदावत की, जिन्होंने राहुल कस्वां की राजनीति के इर्द गिर्द ऐसा चक्रव्यूह रचा जिसमें राजेंद्र राठौड़ निपट गए। अब राजेंद्र राठौड़ की लोकसभा दावेदारी पर भी सवाल खड़े हो चुके हैं। अब जोरों पर चर्चा है कि जिन जगदीप धनखड़ को उपराष्ट्रपति बनाकर बीजेपी ने जाट वोट बैंक को साधने का प्रयास किया था, बीजेपी ने उन्हीं के दामाद राहुल कस्वां का टिकट काट दिया और अब वे कांग्रेस के साथ हैं। दूसरी ओर हनुमान बेनीवाल सरीखे कद्दावर जाट नेता की पार्टी आरएलपी के साथ भी कांग्रेस गठबंधन की चर्चाएं जोरों पर हैं। हालांकि लालचंद कटारिया, हरेंद्र मिर्धा, विजयपाल मिर्धा जैसे जाट चेहरों को भी बीजेपी ने कांग्रेस से तोड़ लिया है, लेकिन ये कांग्रेस आयातित चेहरे ही कहलाए जाएंगे जो जाट वोट बैंक को बीजेपी में लाने के में कितने सफल हो पाएंगे, यह बड़ा सवाल है। अगर राजस्थान के जाट वोट बैंक को साधने की बात की जाए तो बीजेपी के पास अभी कोई बड़ा चेहरा नहीं है। सियासी पंडितों का मानना है कि जाटों को अब खांटी जाट नेता चाहिए।
सवाल यह है कि प्रदेश के जाटों की नाराजगी का फायदा किस पार्टी को मिलेगा। जाट नेता पहले से ही बीजेपी से खफा थे, बीजेपी ने इसकी परवाह भी नहीं की। चुनाव को देखकर देखते हुए हालांकि बीजेपी ने जाट नेताओं की ओर रुख किया। कुछ नेताओं को बीजेपी कांग्रेस से तोड़कर भी लाई है। बीजेपी के खिलाफ चार बड़े फैक्टर्स पहले से ही काम कर रहे थे। किसान आंदोलन, पहलवान आंदोलन, अग्निवीर योजना, पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक के साथ किया गया सलूक। इसी तरह चुनाव से ठीक पहले सतीश पुनिया को प्रदेश अध्यक्ष पद से भी हटा देना अब नया फैक्टर राहुल कस्वां आ गए हैं, जिससे नाराजगी बढ़ना और भी ज्यादा बढ़ गई। अब इस चुनाव में कांग्रेस अपनी रणनीति में बदलाव कर 10 साल के सूखे को कम करने का प्रयास कर रही है। हालांकि कांग्रेस पर तीसरी बार क्लीन स्वीप से बचने का दबाव रहेगा। खैर, लोकसभा के महासमर का ऊंट किस करवट बैठेगा यह अब चुनाव बाद ही पता चलेगा, लेकिन सूबे की सियासत में अब जाट वर्सेज राजपूत फैक्टर पर सबकी नजर टिकी हुई है। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।